हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका रेप्लिका World में। और आज हम डिस्कस करने वाले हैं क्लास ट्वेल्व बायोलॉजी का एक chapter which is microbes in human welfare. Microbes in human welfare एक बहुत ही अच्छा और इम्पॉर्टेंट चैप्टर है। इसका रीज़न ये है कि ये जो चैप्टर है इससे हमें ज़्यादा समझने की इसको ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट इसमें टॉपिक है और डायरेक्ट ही इसके क्वेश्चंस आते हैं। तो ये एक अच्छा चैप्टर है और स्कोरिंग चैप्टर है। चलिए इस चैप्टर को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि माइक्रोब्स होते क्या हैं। हम सबको ये बात ऑलरेडी पता है कि ऐसे ऑर्गेनिजम्स जिनको हम अपनी नेकेड आई से नहीं देख सकते उनको हम माइक्रो ऑर्गेनिजम्स या माइक्रोब्स कहते हैं। यहाँ पर Microbes in Human Welfare का मतलब है कि इंसान के फ़ायदे के लिए माइक्रोब्स कहाँ कहाँ इस्तेमाल किए जाते हैं या माइक्रोब्स की वजह से हम क्या-क्या चीज़ें बनाते हैं या क्या-क्या चीज़ें हमें मिलती हैं। सबसे पहले बात करते हैं microbes in household products, यानी कि घर में इस्तेमाल होने वाले चीज़ों में कहाँ कहाँ पे माइक्रोब्स मिलते हैं। तो अगर हम घर की बात कर रहे हैं तो फिर हम कर्ड को कैसे भूल सकते हैं, दही को। तो हम आज से नहीं हमेशा से दही खा रहे हैं। तो दही हमें पता है कि दूध से बनती है और किस तरीके से बनती है कि दूध में पहले हम थोड़ा सा आ, कुछ दही का पार्ट डालते हैं और फिर वहाँ से दही बनती है। तो अब यहाँ पे बात आती है कि दही कैसे बन जाती है। तो यहाँ पर आ, कुछ बैक्टीरिया का रोल होता है जिनका नाम होता है लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया। इन बैक्टीरिया में सबसे फेमस एग्जाम्पल है लैक्टोबैसिलस लैक्टी। तो ये जो लैक्टोबैसिलस लैक्टी और लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया होते हैं एक्चुअली में ये कर्ड के इनोकुलम में प्रेजेंट होता है। मतलब वो जो थोड़ा सा पार्ट कर्ड का हम दूध के अंदर मिलाते हैं जिससे कि दही बनती है, तो वो जो इनोकुलम होता है उसके अंदर अगर हम बात करें छोटे से थोड़े से इनोकुलम के अंदर millions of lactic acid bacteria होते हैं और ये लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया दही बनाते हैं दूध से। आप कैसे बनाते हैं? तो जो दूध होता है उसमें लैक्टोज होता है और ये जो लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया होते हैं ये लैक्टोज को कन्वर्ट कर देते हैं लैक्टिक एसिड में। और लैक्टिक एसिड जो होता है वो क्या करता है, जो मिल्क की प्रोटीन होती है केसिन प्रोटीन, उसको कोएगुलेट कर देता है, उसको आ, क्या बोल सकते हैं, डिपॉजिट करवा देता है। और उसके ऐसे आ, जैसे कि दही में आपको पता है लम्ब्स होते हैं, उस तरीके के लम्ब्स बनना शुरू हो जाते हैं दूध में और इस तरीके से दूध जो है दही में बदल जाता है। दही इसलिए ज़्यादा हमारी डाइट में है, दही बहुत ज़्यादा न्यूट्रिटिव होती है और उसमें विटामिन बी ट्वेल्व का अमाउंट बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है और हमारी इम्यूनिटी को भी बूस्टअप करती है। इसके बाद बात करते हैं डोसा एंड इडली की। डोसा इडली हम में से बहुत सारे लोगों को पसंद होगा। तो डोसा और इडली भी एक फर्मेंटेड फूड है, क्योंकि हम क्या करते हैं, डोसा और इडली के बैटर को पहले फर्मेंट होने के लिए रखते हैं और जब वो फर्मेंट हो जाता है तब उसको बनाया जाता है। तो वो फर्मेंट होता है बैक्टीरिया से।
अलग अलग तरीके के बैक्टीरिया हैं इसमें जो इन्वॉल्व होते हैं। हालांकि NCERT में कौन सा बैक्टीरिया है ये नहीं दिया हुआ है, बट मैं आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए बता देती हूँ कि एक तो इसमें लैक्टोबैसिलस फर्मेंटम एक बैक्टीरिया होता है। इसके अलावा स्ट्रेप्टोकोकस फिकैलिस भी एक इसमें बैक्टीरिया होता है और इस तरीके के बहुत बैक्टीरिया यहाँ पर इन्वॉल्व होते हैं। इसके बाद बात आती है ब्रेड की, कि जो ब्रेड होता है वो किस वजह से जिस तरीके का वो स्पंजी होता है कैसे बनता है। तो यहाँ पर एक फंजाई होता है जिसका रोल होता है, जिसका नाम है बेकर्स ईस्ट। ईस्ट एक फंजाई है और ईस्ट का एक स्पीशीज़ है जिसका नाम है सेकेरोमाइसीस सेरेविसेई। ये जो फंजाई होता है ये जब उस बैटर में आ जाता है तो उसके बाद क्या होता है, ये वहाँ पर सी ओ टू का प्रोडक्शन करता है, क्योंकि उस बैटर को कंज्यूम करता है और as a result C O two का फॉर्मेशन होता है और उस कार्बन डाइऑक्साइड के फॉर्मेशन की वजह से ही वो फ्लफ़ी वाला जो अपीयरेंस होता है वो होता है। और उसी तरीके से डोसा और इडली में भी ये अपीयरेंस कार्बन डाइऑक्साइड के प्रोडक्शन की वजह से ही आता है। नेक्स्ट एक और है, एक ड्रिंक होती है टॉडी ड्रिंक, जो कि फर्मेंटेड ड्रिंक होती है। तो ये फर्मेंटेड ड्रिंक जो होती है ये पाम ट्री जो होता है उसके सैप से बनाई जाती है, उसको फर्मेंट किया जाता है। नेक्स्ट आती है हमारी फर्मेंटेड फिश, सोयाबीन और ये जो बैम्बो शूट है, ये सब भी फर्मेंटेड प्रोडक्ट्स होते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं चीज़ की। तो हमें पता है कि चीज़ का जो टेक्सचर है, फ्लेवर है, टेस्ट है, वो किसी स्पेसिफिक माइक्रोब्स के फर्मेंटेशन की वजह से ही आता है। चीज़ अलग अलग टाइप की होती है, हमें पता है। जैसे कि स्विस चीज़ जो होती है वो अपने लार्ज होल्स के लिए फेमस होती है और स्विस चीज़ को फर्मेंट करने वाला बैक्टीरिया होता है प्रोपियोनी बैक्टीरियम शेरमनी, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है। रॉकफोर्ट चीज़ जो होती है वो भी बहुत ज़्यादा फेमस है और वो एक स्पेसिफिक फंजाई की वजह से राइपन होती है। अब बात करते हैं माइक्रोब्स इन इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स, यानी इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स में माइक्रोब्स कहाँ कहाँ होते हैं। तो बेवरेजेस यानी कि जो ड्रिंक्स होती हैं वो, और एंटीबायोटिक्स जो प्रोड्यूस किए जाते हैं कमर्शियल लेवल पर, वो फर्मेंटर्स में प्रोड्यूस किए जाते हैं। एक्चुअली में फर्मेंटर्स बड़े बड़े वेसल्स यानी बर्तन जैसे होते हैं, मोर लाइक प्रेशर कुकर्स, और उनमें डिफरेंट इक्विपमेंट्स लगे होते हैं टेम्परेचर, पीएच, प्रेशर वगैरह को कंट्रोल करने के लिए और उनको जो सॉल्यूशन है उसको स्टिर करने के लिए यानी कि हिलाने के लिए। इसके अलावा एयर स्पार्जर होते हैं हवा को अंदर सप्लाई करने के लिए, और ये सब चीज़ें होती हैं, सारा उसमें इंतज़ाम होता है। और फिर क्या होता है कि जो भी लिक्विड हमें फर्मेंट करना होता है उस लिक्विड को उसमें डालते हैं और उसके बाद उसमें माइक्रोब्स डाले जाते हैं और फिर जब माइक्रोब्स को फर्मेंट करते हैं तो डिज़ायर्ड प्रोडक्ट हमें मिलता है। आइए सबसे पहले बात करते हैं कुछ फर्मेंटेड बेवरेजेस के बारे में, यानी कुछ ड्रिंक्स के बारे में जो कि फर्मेंटेड होती हैं।
ठीक है, तो इसके बाद देखा जाए तो वाइन, बियर, विस्की, ब्रांडी और रम, ये जितने भी हैं ये फर्मेंटेड ड्रिंक्स हैं और ये प्रोड्यूस होती हैं बाय सेकेरोमाइसिस सेरेविसे, यानी कि बेकर्स ईस्ट की वजह से। Depending on the type of raw material used and the type of processing, different types of alcoholic drinks are produced. ठीक है, देखो अब रॉ मटेरियल कैसा यूज़ किया गया, कौन सा रॉ मटेरियल यूज़ किया गया है और किस तरीके से उसकी प्रोसेसिंग करी गई है, इस बेसिस पे अल्कोहलिक ड्रिंक अलग-अलग टाइप की होती हैं और उनमें अल्कोहल का कंटेंट भी अलग-अलग होता है। जैसे कि जो वाइन और बियर होती है वो बिना डिस्टिलेशन के होती है, मतलब डिस्टिलेशन उसका नहीं होता, डायरेक्टली उसको कंज्यूम किया जाता है। तो वाइन और बियर विदाउट डिस्टिलेशन कह सकते हैं कि डिस्ट्रीब्यूट करी जाती हैं, जबकि विस्की, ब्रांडी, रम ये डिस्टिलेशन इनका किया जाता है। इसके बाद अगर हम बात करें एंटीबायोटिक्स की, तो ये तो हमने बात की थी ब्रेवरेजेस की, अब बात करते हैं अगर एंटीबायोटिक्स की। एंटीबायोटिक्स क्या होती हैं? ऐसे केमिकल्स होते हैं जिनको हम माइक्रोब्स के अगेंस्ट, स्पेशली बैक्टीरिया के अगेंस्ट इस्तेमाल करते हैं। तो ये ऐसे केमिकल सब्सटेंसेस हैं जो कि दूसरे माइक्रोब्स का प्रोडक्ट एक दूसरे माइक्रोब को मारता है, है ना, इसको ही तो एंटीबायोटिक्स कहते हैं। जैसे पहली जो एंटीबायोटिक थी वो थी पेनिसिलिन, जो कि प्रोड्यूस की थी फंजाई पेनिसिलियम नोटैटम ने। तो पेनिसिलियम नोटैटम प्रोड्यूस करता है पेनिसिलिन। इसको सबसे पहली बार डिस्कवर किया था अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने 1928 और ये फर्स्ट डिस्कवर्ड एंटीबायोटिक थी। इसके बाद बहुत सारी एंटीबायोटिक्स को डिस्कवर किया गया। ठीक है, तो ये जो उन्होंने डिस्कवरी की थी एक्सीडेंटली की थी because he was working on staphylococcus bacteria और फिर वो प्लेट्स को ऐसे ही अपनी छोड़ के चले गए थे कल्चर प्लेट को छुट्टी मनाने के लिए। फिर जब वो अपने वापस आते हैं लैब में तो वो देखते हैं कि जो उनकी प्लेट्स थी बैक्टीरिया की वो ख़राब हो चुकी हैं। फिर उन्होंने देखा कि उस प्लेट में कुछ एरिया ऐसा भी था जहाँ पे स्टेफाइलोकोकस बैक्टीरिया अब ग्रो नहीं कर पा रहा था और एक स्पेशल टाइप की फंगस वहाँ पे ग्रो कर चुकी थी। फिर उन्होंने और एक्सपेरिमेंट किया तो उनको पता चला कि ये फंजाई जहाँ पे ग्रो करता है वो कुछ ऐसा लिक्विड रिलीज़ करता है जिस वजह से बैक्टीरिया वहाँ पे ग्रो नहीं कर पाता और इसी तरीके से उन्होंने इसको डिस्कवर किया। जबकि उन्होंने तो सिर्फ डिस्कवर किया था, जो इसका फुल पोटेंशियल था पेनिसिलिन का वो पता किया था अर्नेस्ट चेन और हॉवर्ड फ्लोरी ने, और इसी काम के चलते इन तीनों लोगों को अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, अर्नेस्ट चेन और हॉवर्ड फ्लोरे को नोबेल प्राइज़ मिला था 1945 में। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि अगर हम बात करें एंटीबायोटिक्स जो होती हैं उनकी क्या इंपॉर्टेंस है, तो antibiotics have greatly improve the capacity to treat deadly diseases. मतलब बहुत सारे ऐसी डिजीज़ हैं जिसको ट्रीट करने के लिए एंटीबायोटिक्स ने बहुत ही अच्छा रोल प्ले किया है, जैसे कि प्लेग, वूपिंग कफ जिसको काली खांसी कहा जाता है, डिप्थेरिया जिसको गल घोटू कहा जाता है, और लेप्रोजी जिसको कुष्ठ रोग कहा जाता है, इन सब के अगेंस्ट जो एंटी बायोटिक्स बनी है उनसे बहुत हेल्प मिली है इन डिजीज़ को क्योर करने में। नेक्स्ट हम बात करते हैं chemicals, enzyme and bioactive molecules. यहाँ पर ये इंफॉर्मेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि वो जो केमिकल है वो किसने बनाया, मतलब कि किसने प्रोड्यूस किया, किस माइक्रो ऑर्गेनिज्म ने, और वो एक फंगस है या बैक्टीरिया है या क्या है, ठीक है। तो कुछ प्रोडक्ट्स हैं, कुछ ऑर्गेनिक एसिड या एंजाइम या अल्कोहल्स होते हैं जो कि बैक्टीरिया या फंगस प्रोड्यूस करते हैं। जैसे कि पहला है सिट्रिक एसिड। तो सिट्रिक एसिड एक फंगस प्रोड्यूस करता है जिस फंगस का नाम है एस्परजिलस नाइजर, ठीक है। दूसरा हमारा आता है एसिटिक एसिड। तो एसिटिक एसिड जो है वो एक बैक्टीरिया प्रोड्यूस करता है जिसका नाम है एसिटोबैक्टर एसिटी। इसी तरीके से ब्यूटायरिक एसिड भी एक बैक्टीरिया प्रोड्यूस करता है which is clostridium butylicum. इसके अलावा लैक्टिक एसिड भी एक बैक्टीरिया प्रोड्यूस करता है which is lactobacillus. उसी तरीके से इथेनॉल जो कि एक अल्कोहल है उसको सेकेरोमाइसिस सेरेविसे यानी कि ईस्ट प्रोड्यूस करता है। अगर हम लाइपेसिस की बात करते हैं जो कि एक एंजाइम है, ठीक है, ऊपर हमने पढ़े ऑर्गेनिक एसिड, अब हम पढ़ रहे हैं एंजाइम। तो लाइपेसिस जो एंजाइम होता है वो डिटर्जेंट्स में यूज़ किया जाता है क्योंकि लाइपेसिस जो है वो फैट को डाइजेस्ट करता है। तो कपड़ों पर जो ऑयल के स्टेन आ जाते हैं उसको रिमूव करने के लिए लाइपेसिस जो है बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, इसलिए डिटर्जेंट्स में इसको रखा जाता है एज ए इंग्रेडिएंट, ठीक है। आपने देखा होगा कि साबुन से इतने अच्छे से दाग नहीं निकलते, डिटर्जेंट से निकल जाता है because detergent में ये होता है, ठीक है। फिर हम बात करते हैं दूसरे एंजाइम्स की। तो पेक्टिनेसिस और प्रोटीएसेस, जो ये एंजाइम है ये प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम्स हैं और इनको बोटल्ड जूसेस को क्लैरिफिकेशन के लिए यूज़ किया जाता है। मतलब जो आपने देखा होगा जब आप अपने घर पे जूस बनाते हैं तो वो इतना क्लियर नहीं होता, पर जो बॉटल वाले जूस आप पीते हैं वो बिल्कुल साफ़ होते हैं क्योंकि उनको पेक्टिनेसिस और प्रोटियोसिस एंजाइम का इस्तेमाल करके साफ़ किया जाता है। जो एक्स्ट्रा प्रोटीन्स होती हैं वो डाइजेस्ट हो जाती हैं, कॉम्प्लेक्स प्रोटीन जो होते हैं जिनकी वजह से वो अपीयरेंस आ रहा होता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं स्ट्रेप्टोकाइनेज की। स्ट्रेप्टोकाइनेज प्रोड्यूस करता है एक बैक्टीरिया जिसका नाम है स्ट्रेप्टोकोकस और फिर इसको जेनेटिकली इंजीनियरिंग इंजीनियर किया जाता है। ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों है स्ट्रेप्टोकाइनेज? क्योंकि it is used as a clot buster for removing clots from blood vessels of patients who have undergone myocardial infection leading to heart attack, ठीक है। तो देखो क्या होता है, स्ट्रेप्टोकाइनेज जो है वो एज अ क्लॉट बस्टर इस्तेमाल किया जाता है, मतलब क्लॉट्स को हटाने के लिए। ब्लड में जो क्लॉट्स बन जाते हैं, थक्के बन जाते हैं खून के, उनको हटाने के लिए, क्योंकि वो ब्लड वेसल्स में जमा हो जाते हैं और वो खून नहीं जाने देते। ये ज़्यादातर उन पेशेंट्स में इस्तेमाल किया जाता है जिनको प्रॉब्लम होती है कि उनके जो ब्लड वेसल्स होती हैं वो चोक हो जाती हैं बैड कोलेस्ट्रॉल की वजह से, उनको हार्ट अटैक की प्रॉब्लम होती है क्योंकि उनका जो ब्लड होता है वो गाढ़ा हो जाता है, ठीक है। तो इसको ब्लड क्लॉट बस्टर इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये जो ब्लड में थक्के बन जाते हैं उनको ये हटाने का काम करता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं इसमें। नेक्स्ट आता है साइक्लोस्पोरिन ए। साइक्लोस्पोरिन ए भी एक केमिकल एजेंट है और इसको as a immunosuppressive agent use किया जाता है इन ऑर्गन ट्रांसप्लांट पेशेंट्स। जिन पेशेंट्स में ऑर्गन ट्रांसप्लांट किया जाता है, मतलब कि दूसरे व्यक्ति का ऑर्गन उनके अंदर लगाया जाता है क्योंकि उनका ऑर्गन फेल हो जाता है, तो ऐसे में ऐसे जो पेशेंट्स होते हैं उनमें क्या होता है कि उनकी इम्यूनिटी की वजह से वो ऑर्गन रिजेक्ट होने का खतरा होता है, तो उनको इम्यूनोसप्रेसिव एजेंट देने पड़ते हैं ताकि उनकी इम्यूनिटी ज़्यादा प्रॉब्लम ना करे ऑर्गन को। तो ऐसे इम्यूनोसप्रेसिव एजेंट में से एक है cyclosporin A. It is produced by fungus Trichoderma polysporum, ठीक है। It is produced by fungus Trichoderma polysporum. ये ध्यान रखना है साइक्लोस्पोरिन ए को क्यों यूज़ किया जाता है, कौन सा फंगस जो है इसको प्रोड्यूस करता है। तो मतलब जितने भी इस चैप्टर का है ही ये कि आपको क्या करना है, जो भी चीज़ें हैं वो कौन प्रोड्यूस कर रहा है, किस लिए यूज़ हो रही हैं, यही बस इसमें पूछा जाता है। नेक्स्ट आता है हमारा स्टैटिन्स। स्टैटिन्स जो है एक केमिकल है, उसको मोनास्कस पर्परस फंगस जो है, जो कि एक ईस्ट है, वो प्रोड्यूस करता है, ठीक है। अब इसको क्यों यूज़ किया जाता है स्टैटिन्स को? Statins is used as blood cholesterol lowering agent, मतलब ब्लड कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए इसको इस्तेमाल किया जाता है। और ये कैसे एक्ट करता है? It acts by competitive competitively inhibiting the enzyme responsible for synthesis of cholesterol. जो एंजाइम कोलेस्ट्रॉल को सिंथेसाइज करता है उसके साथ ये कॉम्पिटिट करता है ताकि कोलेस्ट्रॉल सिंथेसाइज ना हो पाए, और उस तरीके से ये ब्लड कोलेस्ट्रॉल को लो करता है। नेक्स्ट आता है माइक्रोब्स इन सीवेज ट्रीटमेंट। अब ये भी जो टॉपिक है इंपॉर्टेंट है। तो माइक्रोब्स इन सीवेज ट्रीटमेंट मतलब कि जो भी वेस्ट इकट्ठा होता है सीवेज के थ्रू या और भी जो गंदगी होती है, तो उस वाटर को डायरेक्टली जब रिवर्स में छोड़ा जाता है, वाटर बॉडीज़ में छोड़ा जाता है, तो वो वहाँ के वाटर को पल्यूट करते हैं। बट उसको डिस्पोज कैसे किया जाए, कोई ना कोई तो उसका रास्ता होना चाहिए, इसलिए पहले उसको ट्रीट किया जाता है ताकि वो इतना बन सके कि उसको अगर हम किसी बॉडी में छोड़ भी देते हैं तो उतना बुरा असर ना हो बॉडी पर। और दूसरी बात यह है कि शायद हम उसको रीयूज़ भी कर सकें कुछ कामों में।
ठीक है, तो अगर हम सीवेज की बात करते हैं, major component of this waste water are generated every day and major component in municipal waste water is called sewage. ठीक है, म्यूनसिपल वेस्ट वाटर यानी हमारे घरों से जो हमारा एक्सक्रीटा होता है वो सबसे मेन कंपोनेंट होता है सीवेज वाटर का। ठीक है, इसमें लार्ज ऑर्गेनिक मैटर होता है और microbes होते हैं और उनमें से कुछ microbes पैथोजेनिक भी होते हैं यानी डिजीज़ कॉजिंग भी होते हैं। इसलिए इनको डिस्पोज करने से पहले इस सीवेज को ट्रीट किया जाता है इन सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट्स यानी कि एस टी पी, ताकि ये कम पॉल्यूटिंग हो जाए। Treatment of waste water is done by the heterotrophic microbes natural present in the sewage. जो microbes ऑलरेडी सीवेज में प्रेजेंट है उनके थ्रू ही इसका ट्रीटमेंट होता है। बस यहाँ पे हमें स्पेशल अपरेटस चाहिए होते हैं। तो अब हम बात करेंगे कि सीवेज ट्रीटमेंट किस तरीके से किया जाता है। सीवेज ट्रीटमेंट में कुछ स्टेजेस होती हैं, कुछ स्टेप्स होते हैं, उनको ध्यान से समझते हैं। सबसे पहले होता है प्राइमरी ट्रीटमेंट। प्राइमरी ट्रीटमेंट में एक्चुअली फिजिकल रिमूवल होता है पार्टिकल्स का, मतलब जो भी हमारा वो वेस्ट वाटर है उसमें हम क्या करते हैं कि जो फिजिक हम फिजिकली कुछ चीज़ों को आसानी से रिमूव कर सकते हैं, तो पहले वो ही काम किया जाता है। जैसे कि अगर आप कोई चीज़ है जिसको फ़िल्टर कर रहे हैं और फिर आप देखते हैं कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हम अपने हाथ से भी हटा सकते हैं, तो आप उसको पहले हाथ से ही हटा देते हैं। तो वही वाली यहाँ पे चीज़ है कि फ़िज़िकल रिमूवल किया जाता है पार्टिकल्स का, large and small from the sewage through filtration and sedimentation. मतलब पहले उसको छानते हैं यानी फ़िल्टर करते हैं और फिर उसको एज इट इज़ रख देते हैं। तो कुछ चीज़ें तो फ़िल्टर में निकल जाती हैं ऊपर छन्नी में, और कुछ जब हम उसको रख देते हैं सेडिमेंटेशन टैंक में तो कुछ चीज़ें नीचे भी सेटल हो जाती हैं। तो फिर हम ऊपर से वो सीवेज वाटर निकाल लेते हैं और उसको फर्दर ट्रीटमेंट के लिए छोड़ देते हैं और नीचे वाला जो सेडिमेंट होता है वो उसको फेंक देते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पे होता है। अब फिर क्या होता है यहाँ पे, initially floating debris is removed by sequential filtration. सबसे पहले uh, थोड़े uh, दो तीन बार इसका फिल्ट्रेशन किया जाता है एक के बाद एक। तो उससे क्या होता है कि जो ऊपर फ्लोट करने वाला जो कचरा होता है वो सेपरेट हो जाता है। ठीक है, उसके बाद फिर इसको सेटल होने के लिए रख देते हैं। तो फिर सेडिमेंटेशन की वजह से बाकी का जो कचरा नीचे जमा हो जाता है वो भी सेपरेट हो जाता है। ठीक है, all solid that settle from the primary sludge and the supernatant forms the effluent. ठीक है, देखो आप समझते हैं, all the solid that settle forms the primary sludge. जितना भी जो सॉलिड है जो कि नीचे सेटल हो जाएगा वो प्राइमरी स्लज कहलाएगा। ठीक है, and the supernatant forms the effluent, और जो सुपरनेटेंट है वो इफ्लुएंट कहलाएगा। ठीक है, तो जो नीचे सेटल हुआ वो क्या है, प्राइमरी स्लज है, और जो सुपरनेटेंट है यानी जो लिक्विड है वो क्या है, इफ्लुएंट है। ये बात है सेडिमेंटेशन टैंक की। जब सेडिमेंटेशन टैंक में रख दिया गया है उस वेस्ट वाटर को, तो जो उसकी गंदगी है वो नीचे बैठ जाती है, तो वो जो नीचे बैठ गई है उसको हम बोलेंगे प्राइमरी स्लज, और जो ऊपर पानी है वेस्ट वाटर है उसको बोलेंगे सुपर इफ्लुएंट। ठीक है, अब ये जो इफ्लुएंट है प्राइमरी सेटलिंग टैंक से जो आया है, इसको हम सेकेंडरी ट्रीटमेंट के लिए भेज देते हैं। मतलब सबसे पहले हमने प्राइमरी ट्रीटमेंट किया जिसमें फिल्ट्रेशन किया, फिल्ट्रेशन के बाद इसको प्राइमरी सेटलिंग टैंक में रखा गया, जिससे कि क्या हुआ, जो गंदगी थी वो नीचे सेडिमेंट हो गई। अब यहाँ पे जो इफ्लुएंट मिला उस इफ्लुएंट को हम क्या करेंगे, सेकेंडरी ट्रीटमेंट के लिए आगे भेज देंगे। अब बात करते हैं कि सेकेंडरी ट्रीटमेंट किस तरीके से होता है। सेकेंडरी ट्रीटमेंट को बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट भी बोला जाता है, जैसे कि प्राइमरी ट्रीटमेंट को हम फिजिकल ट्रीटमेंट भी बोल सकते हैं। तो सेकेंडरी ट्रीटमेंट या फिर बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट किस तरीके से होता है, जो प्राइमरी इफ्लुएंट है जो कि हमें पहले वाले ट्रीटमेंट से मिला है, इसको लार्ज एरिएशन टैंक में ट्रांसफ़र किया जाता है, जहाँ पर इस पूरे कंटेंट को कॉन्स्टेंटली हिलाया जाता है, एजिटेट किया जाता है मैकेनिकली, और इसके अंदर एयर भी पंप करी जाती है, जिससे क्या होता है कि यहाँ पे एरोबिक माइक्रोब्स ग्रो कर जाते हैं और उन एरोबिक माइक्रोब्स को हम फ्लॉक कहते हैं। एक्चुअली में फ्लॉक क्या है कि उस वाटर में बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट के दौरान बैक्टीरिया ग्रो कर जाते हैं और साथ साथ में फंगस भी ग्रो कर जाते हैं, और बैक्टीरिया और फंगल हाइफी का जो एसोसिएशन होता है उसी को हम क्या कहते हैं, फ्लॉक कहते हैं। तो यहाँ पे फ्लॉक आ गए। अब वो फ्लॉक क्या करते हैं, जो भी वो वेस्ट वाटर है उसके ऑर्गेनिक मैटर को कंज्यूम करना शुरू करते हैं, खाना शुरू करते हैं। जब वो उसके ऑर्गेनिक मैटर को कंज्यूम करना शुरू करते हैं तो वो जो वेस्ट वाटर होता है उसकी बीओडी कम हो जाती है, यानी बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड कम हो जाती है, और यही हमारा टारगेट है। तो तब तक हमें ट्रीटमेंट करते रहते हैं जब तक बीओडी बहुत कम ना हो जाए, ठीक है। जैसे ही बीओडी एक लेवल तक कम हो जाती है तो उसके बाद इसको हम फर्दर ट्रीटमेंट के लिए अगले स्टेप पर भेज देते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्या होता है, एक सेटलिंग टैंक में इसको भेजा जाता है, जहाँ पर जो बैक्टीरियल फ्लॉक्स होते हैं वो नीचे बैठ जाते हैं, और ये जो सेडिमेंट होता है, this sediment is called activated sludge. इसके बाद क्या होता है, a small part of the activated sludge is pump back into the aeration tank to act as inoculum. मतलब कि क्योंकि ट्रीटमेंट तो लगातार चल रहा होता है ना, ऐसा थोड़ी है कि एक ही बैच चल रहा है उसका। तो ये जो इस स्टेप में जो वेस्ट वाटर आ गया है उसके जो फ्लॉक्स हैं नीचे बैठ गए हैं, तो उस फ्लॉक में से थोड़ा फ्लॉक हम पीछे वाले स्टेप में भेज देते हैं, क्योंकि जो और बाकी का वेस्ट वाटर है उसको भी बीओडी कम करने की ज़रूरत है, इसलिए इसको हम पिछले वाले टैंक में भेज देते हैं। जो रिमेनिंग मेजर पार्ट होता है स्लज का, it is pumped into large tanks called anaerobic sludge digester. मतलब अब यहाँ पे जो हमारे वेस्ट वाटर है इसको हम नेक्स्ट डाइजेस्टर में भेजते हैं या नेक्स्ट टैंक में भेजते हैं, जो कि एनारोबिक स्लज डाइजेस्टर होता है। यहाँ पर कुछ ऐसे माइक्रोब्स ग्रो होते हैं, यहाँ पे एनारोबिक कंडीशन रखी जाती है, तो यहाँ पर ऐसे माइक्रोब्स ग्रो करते हैं जो कि बिना ऑक्सीजन के ग्रो करते हैं, और वो यहाँ पर क्या करते हैं, जो बाकी का ऑर्गेनिक मैटर होता है उसको कंज्यूम करते हैं। तो यहाँ पर जब वो इसको कंज्यूम करते हैं तो बीओडी और फर्दर कम हो जाती है, और यहाँ पर इनके डाइजेशन से गैसेस प्रोड्यूस होती हैं, जैसे कि मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन सल्फाइड, और इन गैसेस को हम बायोगैस कहते हैं, इनको यूज़ भी किया जा सकता है।
अब जो ये एफ्लुएंट है जिसको सेकेंडरी ट्रीटमेंट से निकाला गया है, एनारोबिक ट्रीटमेंट भी हो गया, अब इसकी बीओडी इतनी कम हो गई है कि इसको नेचुरल बॉडीज़ जैसे कि रिवर्स में डाला जा सकता है या कुछ चीज़ों के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, जैसे इरिगेशन वगैरह के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, तो ये जो बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड है, ये आपने इसमें सुना कि ये बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड कम हो जाती है, बट इसको हमें समझना पड़ेगा कि ये होती क्या है। तो सीवेज ट्रीटमेंट तो इतना ही था, बट अभी ये समझ लेते हैं कि बीओडी क्या है। जब कोई वाटर बहुत ज़्यादा गंदा होता है या उसमें बहुत सारे कह सकते हैं बहुत सारा कचरा होता है, तो उस टाइम पे ऑर्गेनिक कंटेंट ज़्यादा होता है उसके अंदर, और स्पेशली जब ये कचरा प्लांट या एनिमल्स यानी लिविंग बीइंग से आता हो तो ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस उसमें होते हैं। ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस उसमें होने की वजह से जब उसको रिवर में डाला जाता है तो आ, क्या होता है जब इसमें इसको रिवर में डालते हैं तो बैक्टीरिया उस पर एक्ट करना शुरू करते हैं ऑब्वियसली, क्योंकि वो वेस्ट वाटर है। तो बैक्टीरिया जब उसको कंज्यूम करते हैं तो वो बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन इस्तेमाल करते हैं। तो ऑक्सीजन ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो जो वाटर बॉडी में और ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनको ऑक्सीजन नहीं मिल पाती, क्योंकि ज़्यादातर ऑक्सीजन बैक्टीरिया यूज़ कर रहे हैं उसको कंज्यूम करने के लिए, जो वो वेस्ट वाटर रिवर के अंदर डाल दिया गया है। इसका मतलब इस वेस्ट वाटर के आ, को कंज्यूम करने के लिए जो ऑक्सीजन की डिमांड है वो बहुत ज़्यादा है, इसलिए हम कह सकते हैं कि इसकी बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड बहुत ज़्यादा है। तो इसीलिए क्या किया जाता है, ट्रीटमेंट किया जाता है ताकि ऑर्गेनिक कंटेंट ऑलरेडी कंज्यूम कर लिया जाए, ताकि बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड कम हो जाए और ये पानी कम से कम थोड़ा तो कम डेंजरस हो जाए। अब बात करते हैं microbes in production of biogas के। बायोगैस के प्रोडक्शन में माइक्रोब्स का क्या रोल होता है। तो बायोगैस एक गैसेस का मिक्सचर होता है जिसमें ज़्यादातर मीथेन का प्रोपोर्शन होता है। इसको एज अ फ्यूल इस्तेमाल किया जाता है। And this type of gas production depends upon the microbes and the organic substrate they utilize. ठीक है, माइक्रोब्स कौन से हैं और ऑर्गेनिक सबस्ट्रेट कौन सा यूटिलाइज करें, इस चीज़ पे टाइप ऑफ गैस डिपेंड करती है। However, certain bacteria which grow anaerobically on cellulosic bacteria, sorry, cellulosic material produces large amount of methane, carbon dioxide and hydrogen. जबकि अगर हम बात करें कि कुछ ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जो कि एनारोबिकली सेलुलोसिक मटेरियल पे ग्रो करते हैं, सेलुलोसिक मतलब कि जो कि प्लांट ओरिजिन का हो, ऐसे मटेरियल पे ग्रो करते हैं, तो उससे एनारोबिकली ग्रो करेंगे यानी विदाउट ऑक्सीजन ग्रो करते हैं, तो यहाँ पे कुछ गैसेस वो प्रोड्यूस करते हैं जैसे कि मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन। ये जो बैक्टीरिया होते हैं इनको हम मिथेनोजेंस कहते हैं क्योंकि ज़्यादातर जो ये गैसेस प्रोड्यूस करते हैं उसमें मीथेन का प्रोपोर्शन ज़्यादा होता है। मिथेनोजन का एक एग्जाम्पल है मिथेनोबैक्टीरियम। तो अगर हम देखते हैं तो बायोगैस ज़्यादातर हम गोबर से प्रोड्यूस करते हैं, जिसमें कि जो पेड़ पौधों का वेस्ट होता है, छिलके वगैरह होते हैं, वो भी डाल देते हैं। तो एक्चुअली में जो ये गोबर होता है ये ऐसे एनिमल्स का लिया जाता है जो कि शाकाहारी होते हैं, बेसिकली कैटल्स का। तो शाकाहारी हैं तो पेड़ वो खाते हैं, पेड़ पौधों को खाते हैं, और पेड़ पौधों में सेलुलोज होता है और वो सेलुलोज सेलुलोसिक मटेरियल है, है ना। तो यहाँ पे अब क्या होता है कि ये जो ऐसे एनिमल्स होते हैं स्पेशली कैटल्स, इनका जो पेट होता है या जो इनका गट होता है उसमें कुछ ऑलरेडी ही बैक्टीरिया प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, जिनको मिथेनोजेंस कहा जाता है। इसलिए इनके गोबर में भी वो बैक्टीरिया होते हैं और वो लगातार मीथेन प्रोड्यूस करते रहते हैं। तो ये जो मिथेनोजेंस होते हैं ये इनके गट से, इनके गोबर के थ्रू बाहर निकल जाते हैं और फिर जब ये गोबर धीरे धीरे कहीं की बहुत एज्ड होने लग जाता है धीरे धीरे, तो जो बैक्टीरिया होते हैं इसको कंज्यूम कर रहे होते हैं और ये ज़्यादा से ज़्यादा मीथेन गैस प्रोड्यूस करते हैं और और गैसेस भी प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। क्योंकि ये गाय के गोबर से जो है गैस निकलती है, इसलिए इसको हम गोबर गैस भी कहते हैं, ठीक है। अब ये जो गोबर गैस होती है, पहले के लोग और आज भी कुछ लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं और करते हैं एज अ फ्यूल, ठीक है। तो इसीलिए बायोगैस प्लांट्स बनाए जाते हैं, पहले बहुत ज़्यादा बनाए जाते थे स्पेशली विलेजेस में, ताकि बायोगैस यानी कि गोबर गैस का प्रोडक्शन हो सके, उसको वो अपने घरों में एज अ फ्यूल इस्तेमाल कर सके। पहले गैस सिलेंडर्स वगैरह नहीं होते थे तो बायोगैस का इस्तेमाल किया जाता था, ठीक है। अब हम बात करेंगे कि बायोगैस प्लांट कैसा होता है। बायोगैस प्लांट जो होता है it consist of a concrete tank ten to fifteen feet deep. दस से पंद्रह फीट गहरा इसका एक टैंक होता है जो कि कॉन्क्रीट का बना होता है, सीमेंट का बना होता है, जिसमें कि बायो वेस्ट जो होता है, चाहे गोबर हो चाहे छिलके हो, इस तरीके के जो वेस्ट होते हैं उनको डाला जाता है। इसके बाद इसके ऊपर एक फ्लोटिंग कवर भी होता है जो कि गैस के प्रेशर से ऊपर भी हो जाता है। बायोगैस प्लांट का एक आउटलेट होता है और एक इनलेट भी होता है। अब हम इसको डायग्राम से देखते हैं कि किस तरीके का इसका स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये डायग्राम। तो एक टैंक होता है जिसको डाइजेस्टर लिखा हुआ है, उसके बाद एक गैस होल्डर होता है या एक फ्लोटिंग कवर होता है ये। इसके बाद यहाँ से गैस का आउटलेट भी होता है। एक साइड यहाँ पे आ, क्या होता है कि वाटर और डंक को डाला जाता है जिसको इनलेट कह सकते हैं, और एक साइड एक आउटलेट होता है जहाँ से कि जो स्लज है उसको निकाला जा सकता है, जो पुराने वाला गोबर है उसको निकाला जा सकता है। तो एक्चुअली में क्या होता है कि एक साइड से पानी और गोबर का घोल डाला जाता है और फिर इसको फर्मेंट होने के लिए छोड़ दिया जाता है। फिर इसमें गैस प्रोड्यूस होना शुरू हो जाती है, तो ये जो ऊपर का गैस होल्डर होता है ये ऊपर उठ जाता है और यहाँ पर गैस जो है इसके थ्रू पाइप में आ जाती है। फिर जब ये जो गोबर होता है पुराना हो जाता है तो थोड़ा-थोड़ा इसमें से निकाल लिया जाता है गोबर, उसको खाद के रूप में प्रयोग कर लिया जाता है और फ्रेश जो डंग और वाटर है वो इनलेट से वापस डाल दिया जाता है और इस तरीके से ये गैस का प्रोडक्शन इसमें होता रहता है। ठीक है, अब ये जो टेक्नोलॉजी है of biogas production was developed in India, ये इंडिया ने डेवलप की थी और इसका जो श्रेय है मेनली आई ए आर आई यानी इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट को जाता है और के वी आई सी को जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा microbes as bio control agents. Microbes को हम बायो कंट्रोल एजेंट्स की तरह यूज़ भी करते हैं, बायो पेस्टिसाइड्स की तरह भी यूज़ करते हैं। अब इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं, उनको समझते हैं। A beetle with red and black marking, the ladybird and dragonflies are useful to get rid of uh, aphids and mosquitoes respectively. तो एफिड्स और मॉस्किटोज जो होते हैं उनको हम कोई और केमिकल ना यूज़ करके नेचुरल एजेंट्स का यूज़ करके उनको ख़त्म कर सकते हैं और ऐसा किया भी जाता है। तो यहाँ पर क्या होता है, एक बीटल होता है जिसके रेड और ब्लैक कलर की मार्किंग्स होती है, आपने देखा भी होगा, उसको लेडी बर्ड जो होती है और ड्रैगन फ्लाइज इनको यूज़ किया जाता है। ये एफिड्स और मॉस्किटोज़ पे फीड करते हैं और जहाँ पे ये रहेंगे तो एफिड्स और मॉस्किटो वहाँ नहीं रुक सकते, तो इसलिए as a bio control agent use किए जाते हैं। इसके अलावा एक बैक्टीरिया होता है जिसका नाम होता है बेसिलस थुरिंजिनेसिस, जो बायोटेक में भी आप पढ़ते हैं। इसको बटरफ्लाई कैटरपिलर्स को कंट्रोल करने के लिए यूज़ किया जाता है। These spores are mixed with water and sprayed on to Brassicaceae and fruit trees. जो भी ब्रेसिका होते हैं और फ्रूट ट्रीज होते हैं उनके ऊपर इसके स्पोर्स को पानी में मिलाकर छिड़क दिया जाता है, तो फिर इनको इंसेक्ट खा लेते हैं और जब वो उनके गट में जाता है तो उसके गट में टॉक्सिन रिलीज हो जाता है, जिस वजह से वो इंसेक्ट जो है मर जाता है। इसके अलावा बैसिलस थुरिंजिनेसिस जो होता है उसको बीटी प्लांट्स बनाने के लिए भी इस्तेमाल किया गया था, जैसे कि बीटी कॉटन, बीटी ब्रिंजल। ये इसकी डिटेल जो स्टडी है हम बायोटेक्नोलॉजी में करते हैं। एक्चुअली में बैसिलस थुरिंजिनेसिस का जो टॉक्सिन वाला जीन होता है उसको आइसोलेट करके प्लांट में लगा दिया जाता है और वो प्लांट कहलाता है बीटी प्लांट। फिर वो प्लांट नेचुरली ही बायोपेस्टिसाइड बन जाता है और अगर कोई उस पर फीड करता है तो वो इंसेक्ट मर जाता है। इसके अलावा फंगस ट्राइकोडर्मा जो होता है, these are free living fungi and very common in root ecosystem and are effective biocontrol agents. तो ट्राइकोडर्मा जो रूट्स में नॉर्मली ही पाए जाते हैं उनको बायो कंट्रोल कंट्रोल एजेंट की तरह यूज़ किया जा सकता है या फिर वो एक नेचुरली भी बायो कंट्रोल एजेंट्स होते हैं। इसी तरीके से बैकुलो वायरसेस जो होते हैं are pathogens that attack insects. ये इंसेक्ट वायरसेस होते हैं बैकुलो वायरसेस, और इनको भी वायरस इंसेक्ट्स को कंट्रोल करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। ठीक है, और जैसे these viruses are excellent example of specific species specific narrow spectrum insecticide, क्योंकि ये वायरसेस ऐसे होते हैं जो सिर्फ इंसेक्ट पर काम करते हैं, इंसेक्ट को ख़त्म करते हैं, तो हम कह सकते हैं कि अच्छा एग्जाम्पल है species specific narrow spectrum insecticide का।
ठीक है, ये दूसरों को कोई हार्म नहीं करते, सिर्फ इंसेक्ट को ही ये हार्म करते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें कि अभी तो हमने बात करी कि हम बायो कंट्रोल एजेंट्स या बायो पेस्टिसाइड की तरह कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं माइक्रोब्स को। अब हम बात करेंगे कि माइक्रोब्स को बायो फर्टिलाइजर्स की तरह कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि न्यूट्रिटिव वैल्यू को बढ़ाने के लिए सॉइल के। तो bio fertilizers are organism that enrich the nutrient quality of the soil. जो नेचुरली ही सॉइल की न्यूट्रिएंट क्वालिटी को बढ़ाएं उसी को हम बायो फर्टिलाइजर्स कहते हैं। मेन सोर्स है बायो फर्टिलाइजर्स के बैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया और फंजाई। ठीक है, तो राइजोबियम जो है ये एक बैक्टीरिया होता है and and it forms symbiotic association with roots of leguminous plant. जितने भी लेग्यूमिनस प्लांट होते हैं जैसे कि दालें, ये इसके रूट्स के साथ एक सिम्बायोटिक एसोसिएशन में रहता है नॉर्मली ही। ठीक है, तो अब ये जो राइजोबियम होता है ये प्लांट के लिए एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को फिक्स करता है और उसको ऑर्गेनिक फॉर्म में प्रोवाइड कराता है प्लांट को। इसके अलावा और भी बैक्टीरिया होते हैं जो कि एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को फिक्स करते हैं, जैसे कि कुछ ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जो फिक्स करते हैं but they are free living, जैसे कि एग्जाम्पल एजोस्पायरलम, एजोबैक्टर। ठीक है, तो ये क्या करते हैं, नाइट्रोजन से रिच कर रहे हैं सॉइल को। सो these are bio fertilizers. इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो माइकोराइजा जो कि फंगल एसोसिएशन होता है with roots of higher plants, ये भी हेल्प करते हैं सॉइल को रिच करने में या प्लांट्स को न्यूट्रिएंट देने में। Example genus Glomus from mycorrhiza. The fungus absorbs phosphorus from soil and passes it to the plant. तो ये वाला जो फंगस होता है ये सॉइल से फॉस्फोरस एब्जॉर्ब करके प्लांट को प्रोवाइड कराता है। Such plant show resistance to root borne pathogens, और ऐसे प्लांट्स में रूट बोर्न पैथोजन से भी रेजिस्टेंस होता है, टॉलरेंस टू सैलिनिटी भी होती है, ड्रॉट से भी वो होता है, यानी सूखा भी नहीं होता है, और ओवरऑल इंक्रीज होता है प्लांट ग्रोथ और डेवलपमेंट में। तो आप सोच सकते हैं जब ये इतना फ़ायदा दे रहा है तो it is a bio fertilizer. इसके अलावा साइनोबैक्टीरिया की बात करें, ये भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, और साइनोबैक्टीरिया ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जो कि ऑटोट्रॉफिक होते हैं, ठीक है, अपना खाना खुद बना सकते हैं। सो ये डिफरेंट इन्वायरमेंट में, एक्वेटिक में, टेरेस्ट्रियल में मिल जाते हैं और ये भी एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को फिक्स करते हैं। इसके एग्जाम्पल है एनाबेना, नॉस्टॉक और ऑसिलेटोरिया, और ऐसे ही कुछ और एग्जाम्पल्स भी हैं, बट NCERT में ये एग्जाम्पल मेंशन है और यही इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा पेडी फील्ड की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे भी साइनोबैक्टीरिया जो है एक इंपॉर्टेंट बायो फर्टिलाइजर्स की तरह काम करता है और ये ऐड करता है organic matter to the soil ताकि सॉइल की फर्टिलिटी इंक्रीज हो सके। तो ये हमारा पूरा टॉपिक था और इस तरीके से हमने सारे टॉपिक्स कवर कर लिए इस चैप्टर के। ये चैप्टर आपका पूरा कवर हो गया। अब आपका टास्क ये है कि आप ये चैप्टर पढ़ चुके हैं, तो एक बार आप NCERT से भी इसको रीड कर सकते हैं अगर आपका मन हो तो, अदरवाइज़ मैंने सारे एस्पेक्ट इसमें इंक्लूड कर लिए थे। और दूसरी बात यह है कि अब आप इसके क्वेश्चंस करके देख सकते हैं कि क्या-क्या क्वेश्चंस आए हुए हैं।